हेलो दोस्तों, Avi Mak यूट्यूब चैनल में मैं अरविंद मकवाना आप सबका स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम देखेंगे भारत के सभी नोबेल पुरस्कार विजेता, वो भी फोटो के साथ देखेंगे जिससे आपको आसानी से याद रह सके। कई प्रीवियस एग्जामों में इनके बारे में प्रश्न पूछा गया है। पहला जो है नोबेल पुरस्कार किनको मिला था, फिर अलग अलग क्षेत्र में दिया जाता है, जो लास्ट में किनको मिला है, शांति के लिए किनको मिला है, साहित्य के लिए किनको मिला है। तो ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन है जो इसमें से पूछे जाते हैं। छोटी सी जानकारी है लेकिन इसमें क्वेश्चन बहुत सारे पूछे जाते हैं। तो वीडियो में आगे बढ़ते हैं और फोटो के साथ देखेंगे ताकि आपको आसानी से याद रह सके। नोबेल पुरस्कार के बारे में पहले जानकारी लेते हैं। नोबेल फाउंडेशन द्वारा स्वीडन के वैज्ञानिक अल्फ्रेड नोबेल की याद में वर्ष 1901 में ये शुरू किया गया। तो किनके द्वारा दिया जाता है? Nobel foundation. कौन से देश द्वारा? स्वीडन द्वारा। और किसकी याद में? अल्फ्रेड नोबेल की याद में। कब शुरू किया गया? 1901 में। एक ही लाइन में से इतने सारे क्वेश्चन बन रहे हैं। उसके बाद यह शांति, साहित्य, भौतिकी, रसायन, चिकित्सा और अर्थशास्त्र के क्षेत्र में विश्व का सर्वोच्च पुरस्कार है। क्या है? विश्व का सर्वोच्च पुरस्कार। जो जो बातें याद रखनी है उसको हाईलाइट किया हुआ है, तो आप अच्छी तरह से याद रखते जाना। किन किन क्षेत्रों में मिलता है? शांति, साहित्य, भौतिकी, रसायन, चिकित्सा और अर्थशास्त्र। इस पुरस्कार के रूप में प्रशस्ति पत्र के साथ 10 लाख डॉलर की राशि दी जाती है। तो याद रखना क्या मिलता है? प्रशस्ति पत्र मिलता है और राशि कितनी मिलती है? 10 लाख डॉलर। आगे बढ़ते हैं। अर्थशास्त्र के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार की शुरुआत 1968 से की गई है। मतलब अर्थशास्त्र का जो है पहले नहीं दिया जाता था, 1901 में से इसकी शुरुआत नहीं हुई थी, बाकी सबकी शुरुआत थी। पर अर्थशास्त्र में 1968 से ये नोबेल पुरस्कार देने लगे। पहला नोबेल शांति पुरस्कार 1901 में रेड क्रॉस के संस्थापक हेनरी ड्यूनेंट और फ्रेंच पीस सोसाइटी के संस्थापक अध्यक्ष फ्रेडरिक पेसी को संयुक्त रूप से दिया गया था। तो ये खास याद रखना है, ये भी पूछा जाता है रेड क्रॉस के संस्थापक कौन है या स्थापक कौन है, तो हेनरी ड्यूनेंट। तो सबसे पहले इनको ये दिया गया था 1901 में, और फ्रेडरिक पेसी जो फ्रेंच पीस सोसाइटी के संस्थापक है।
अब आगे बढ़ते हैं, देखते हैं भारतीय नोबेल पुरस्कार विजेता। इनमें से कई बार कई सारे क्वेश्चन पूछे गए हैं, तो अच्छी तरह से वीडियो देखिएगा और लास्ट तक वीडियो देखिएगा ताकि आपको आसानी से याद रख सके। और लास्ट में आपकी टेस्ट भी रखी हुई है, इसी वीडियो में से आपको चार क्वेश्चन पूछे जाएंगे जिनके आंसर भी आपको देने हैं, तो अच्छी तरह से वीडियो देखना। और अगर वीडियो पसंद आता है तो लाइक और कमेंट जरूर कीजिएगा। सबसे पहले रविंद्रनाथ टैगोर या ठाकुर दोनों कहते हैं, तो रविंद्रनाथ टैगोर जो है वो आप फोटो में देख सकते हैं, ये है रविंद्रनाथ टैगोर। इनको 1913 में साहित्य यानी लिटरेचर के लिए मिला था। लिटरे जो साहित्य के क्षेत्र में इनको नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया था। कब किया गया? 1913 में। रविंद्रनाथ टैगोर नोबेल पाने वाले एशिया एवं भारत के पहले व्यक्ति थे। महान कवि और रचयिता गुरु रविंद्रनाथ टैगोर को 1913 में साहित्य के क्षेत्र में उनकी काव्य पुस्तक गीतांजलि के लिए नोबेल पुरस्कार दिया गया। उन्होंने भारत और बांग्लादेश दो देशों के लिए राष्ट्रगान लिखा है। गीतांजलि और साधना उनकी महत्वपूर्ण कृतियां है। तो इस स्लाइड में से क्या क्या याद रखेंगे? खास करके रविंद्रनाथ टैगोर को सबसे पहले दिया गया, वो भी एशिया में प्रथम व्यक्ति थे जिनको ये अवार्ड मिला हो पूरे एशिया में, और भारत के तो पहले हो गई जब एशिया के है तो। कब दिया गया? 1913 में। किस क्षेत्र में दिया गया? तो साहित्य यानी लिटरेचर में। किस कृति के लिए दिया गया? गीतांजलि कृति के लिए दिया गया। और इन्होंने दो देश का राष्ट्रगान लिखा है। कौन कौन सा देश? एक भारत और दूसरा बांग्लादेश। और कौन सी कृति इनकी फेमस है? गीतांजलि और साधना। तो इस स्लाइड में से आप इतना याद रखेंगे। आगे बढ़ते हैं। चंद्रशेखर वेंकट रमन, तो दूसरा इनको दिया गया यह है सीवी रमन, जो चंद्रशेखर वेंकट रमन इनका पूरा नाम होता है। 1930 में भौतिकी यानी फिजिक्स के क्षेत्र में इनको नोबेल पुरस्कार दिया गया। महान वैज्ञानिक सीवी रमन को भौतिकी फिजिक्स के क्षेत्र में महत्वपूर्ण कार्य करने के लिए 1930 में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया। डॉक्टर रमन ने अपने अनुसंधान में इस बात का पता लगाया कि जब प्रकाश किसी पारदर्शी माध्यम से गुजरता है तब उसकी वेवलेंथ यानी तरंग की लंबाई में बदलाव आता है। इसी को रमन इफेक्ट के नाम से जाना जाता है। तो इनके लिए सीवी रमन को नोबेल प्राइज दिया गया। इस स्लाइड में से क्या क्या याद रखेंगे? सीवी रमन यानी उसका पूरा नाम याद रखना है, पूरा नाम भी पूछा जा सकता है, चंद्रशेखर वेंकट रमन, सीवी रमन।
कब दिया गया? 1930 में। किस क्षेत्र में दिया गया? भौतिकी यानी फिजिक्स में। अब इन्होंने महत्वपूर्ण काम किया था इसलिए 1930 में दिया गया। क्या काम किया था? तो प्रकाश की पारदर्शिता माध्यम से गुजरता है, उसकी वेवलेंथ जो है मतलब तरंग की लंबाई जो है वो उसमें बदलाव आता है, ये इन्होंने बताया था। इसी को रमन इफेक्ट भी कहा जाता है। तो ये थे चंद्रशेखर वेंकट रमन यानी सीवी रमन। आगे बढ़ते हैं। हरगोविंद खुराना, ये है हरगोविंद खुराना। इनको 1968 में चिकित्सा यानी मेडिकल के लिए क्षेत्र में दिया गया था। अनुवांशिक कोड यानी डीएनए की व्याख्या करने वाले भारतीय मूल के अमेरिकी नागरिक डॉक्टर हरगोविंद खुराना को चिकित्सा के क्षेत्र में अनुसंधान के लिए नोबेल पुरस्कार दिया गया है। खुराना ने मार्शल निरेनबर्ग और रॉबर्ट हॉले के साथ मिलकर चिकित्सा के क्षेत्र में काम किया है। तो ये है हरगोविंद खुराना। इस स्लाइड में से हम याद रखेंगे हरगोविंद खुराना को कब मिला? 1968 में। किस क्षेत्र में मिला? चिकित्सा या तो मेडिकल में। उन्होंने क्या किया? आनुवांशिक कोड यानी डीएनए की व्याख्या की थी और वो मूल भारतीय थे, भारतीय मूल के थे और अमेरिकी नागरिक थे। नागरिकत्व कहाँ का है? अमेरिका, लेकिन है भारतीय। तो इतनी चीजें याद रखनी है आपको। आगे बढ़ते हैं। मदर टेरेसा, ये है मदर टेरेसा। मदर टेरेसा को 1979 में शांति के क्षेत्र में नोबेल प्राइज दिया गया है। 45 सालों तक गरीब, असहाय और मरीजों की सेवा में तल्लीन अल्बेनियाई मूल की भारतीय मदर टेरेसा को 1979 में शांति का नोबेल पुरस्कार मिला। मदर टेरेसा ने भारत में बेसहारा, अनाथ और रोगियों की सेवा करके समाज में सेवा का एक उदाहरण पेश किया, जिसके चलते इन्हें विश्व शांति का नोबेल मिला। तो यह मदर टेरेसा। क्या क्या याद रखेंगे? कब मिला मदर टेरेसा को? 1979 में। किस क्षेत्र में मिला? शांति के क्षेत्र में। उन्होंने क्या किया? गरीब, असहाय और मरीजों की सेवा की। कितने सालों तक? 45 सालों तक। कहाँ की थी वो? अल्बेनियाई मूल की थी। कहाँ की थी? अल्बेनियाई मूल की, लेकिन रहती भारत में थी और भारत के लोगों की सेवा करती थी।
मदर टेरेसा भारत में बेसहारा अनाथ और रोगियों की सेवा की थी और उनको ये नोबेल प्राइज मिला। ठीक है, इतनी चीजें याद रखनी है। कब मिला वो भी 1979 में। आगे बढ़ते हैं। सुब्रमण्यम चंद्रशेखर को नोबेल प्राइज मिला, ये है सुब्रमण्यम चंद्रशेखर। 1983 में भौतिकी के क्षेत्र में इनको नोबेल पुरस्कार मिला, यानी फिजिक्स में। 1983 में भौतिक शास्त्र के क्षेत्र में महत्वपूर्ण योगदान के लिए डॉक्टर सुब्रमण्यम चंद्रशेखर को नोबेल पुरस्कार दिया गया। डॉक्टर चंद्रशेखर भारतीय मूल के अमेरिकी नागरिक होने के साथ साथ एक विख्यात खगोल भौतिकी शास्त्री भी थे। तो खगोल भौतिक शास्त्री भी ये थे। उनके सिद्धांत से ब्रह्मांड की उत्पत्ति के बारे में अनेक रहस्यों का पता चला। तो ये है सुब्रमण्यम चंद्रशेखर। 1983 में इनको भौतिकी यानी फिजिक्स के क्षेत्र में नोबेल प्राइज मिला। तो ये भारतीय मूल के थे, लेकिन नागरिक कहाँ के थे? अमेरिकी। तो अमेरिकी नागरिक लेकिन थे भारतीय मूल के। और ये खगोल भौतिक शास्त्री भी थे, ये भी याद रखना है। और इन्होंने क्या शोधा? ब्रह्मांड की उत्पत्ति के बारे में अनेक रहस्यों की खोज इसने की थी, इसलिए इनको 1983 में नोबेल प्राइज मिला था। आगे बढ़ते हैं। अमर्त्य सेन, तो ये है अमर्त्य सेन। 1998 अर्थशास्त्र के क्षेत्र में यानी इकोनॉमिक्स में इनको नोबेल प्राइज मिला। वर्ष 1998 में अमर्त्य सेन को अर्थशास्त्र यानी इकोनॉमिक्स में उनके योगदान के लिए नोबेल पुरस्कार मिला था। उन्होंने अकाल में भोजन की व्यवस्था के लिए अपनी थ्योरी दी। वह पहले भारतीय थे जिन्हें अर्थशास्त्र के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार मिला। पिछले 40 वर्षों में 30 से अधिक भाषाओं में उनकी पुस्तकें छप चुकी है। तो इस स्लाइड में याद रखेंगे अमर्त्य सेन पहले तो नाम किस क्षेत्र में मिला? अर्थशास्त्र में। कब मिला? 1998 में। इकोनॉमिक्स याद रखिएगा, इंग्लिश में भी पूछ सकते हैं। अब ये चीज तो वही है जो उनको अवार्ड मिला। अकाल में भोजन की व्यवस्था को लेके इन्होंने जो थ्योरी पेश की उसके लिए इनको ये दिया गया था नोबेल प्राइज। वो पहले भारतीय थे जिन्हें अर्थशास्त्र के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार मिला। अगर क्वेश्चन पूछा जाता है कि अर्थशास्त्र के क्षेत्र में कौन प्रथम भारतीय है जिनको नोबेल प्राइज मिला, तो नाम आएगा अमर्त्य सेन। तो याद रखिएगा, प्रथम भारतीय अर्थशास्त्री है जिनको ये प्राइज मिला हो।
वी एस नायपॉल, तो ये है वी एस नायपॉल। 2001 में इनको नोबेल प्राइज मिला, साहित्य के क्षेत्र में मिला। वी एस नायपॉल या विद्याधर सूरज प्रसाद नायपॉल, तो इनका पूरा नाम भी याद रखिएगा, विद्याधर सूरज, सूरज प्रस-, प्रसाद नायपॉल। 17 अगस्त सन 1932 से लेकर 11 अगस्त 2018 आधुनिक युग के प्रसिद्ध अंग्रेजी साहित्यकार थे। तो कैसे साहित्यकार थे? अंग्रेजी साहित्यकार। उन्हें नूतन अंग्रेजी छंद का गुरु कहा जाता है। 2008 में the times of the Times ने वी एस नायपॉल को अपनी 50 महान ब्रिटिश साहित्यकारों की सूची में सातवां स्थान दिया था। कितना? सातवां। उन्हें 2001 में साहित्य में नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया। तो क्या याद रखेंगे? वी एस नायपॉल, पूरा नाम पहले तो याद रखेंगे, विद्याधर सूरज प्रसाद नायपॉल। ठीक है, उनका जन्म और मृत्यु इतना वो याद रखने की जरूरत नहीं, ये याद रख सकते हो क्योंकि अभी हाल ही में एक दो साल में इनका डेथ हुआ है। तो 11 अगस्त 2018 को इनका मृत्यु हुआ था। और प्रसिद्ध क्या थे? अंग्रेजी साहित्यकार थे और अंग्रेजी छंद का गुरु भी इसे कहा जाता है। किसे? वी एस नायपॉल को। और जो दी टाइम्स ने 50 महान ब्रिटिश साहित्यकारों की सूची तैयार की थी उसमें सातवां स्थान इनको मिला था और 2001 में इनको साहित्य के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार मिला है। आगे बढ़ते हैं, वी रामकृष्णन, तो ये है वी रामकृष्णन। 2009 में रसायन यानी केमिस्ट्री के क्षेत्र में इनको जो है नोबेल पुरस्कार दिया गया। चिकित्सा विज्ञान में महत्वपूर्ण कार्य करने के लिए भारतीय मूल के अमेरिकी नागरिक वेंकट रमन रामाकृष्णन को 2009 में रसायन शास्त्र यानी केमिस्ट्री के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार मिला। रामकृष्ण अदायोनोथ और थॉमस स्टीज को संयुक्त तौर पर रसायन के नोबेल से सम्मानित किया गया था। उन्होंने थ्री डी तकनीक के जरिए समझाया कि किस तरह रिबोसोम्स अलग-अलग रसायनों के साथ प्रतिक्रिया करते हैं। तो ये इन्होंने समझाया था। अब इस स्लाइड से याद रखेंगे हम, वी रामकृष्णन 2009 में इनको नोबेल पुरस्कार मिला। कौन से क्षेत्र में मिला? रसायन के क्षेत्र में मिला। केमिस्ट्री भी पूछा जा सकता है, तो याद रखिएगा। भारतीय मूल के थे, लेकिन नागरिक कहाँ के थे? अमेरिका के नागरिक थे।
और किन तीनों लोगों को मिला था? तो रामाकृष्णन, अदा योनोथ और थॉमस स्टीज, ये तीनों को संयुक्त रूप से ये पुरस्कार दिया गया था। किस लिए दिया गया था? थ्री डी टेक्निक से इन्होंने समझाया था कि रिबोसोम्स अलग अलग रसायनों के साथ प्रतिक्रिया करते हैं। तो इतनी चीजें हमको याद रखनी है। आगे बढ़ते हैं। कैलाश सत्यार्थी, ये है कैलाश सत्यार्थी। 2014 में इनको नोबेल पुरस्कार दिया गया। किस क्षेत्र में दिया गया? शांति में। कैलाश सत्यार्थी को बाल अधिकारों की रक्षा एवं बाल श्रम के विरुद्ध लड़ाई के लिए वर्ष 2014 में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। उन्होंने बचपन बचपन जो बचाओ आंदोलन, बचपन बचाओ आंदोलन की स्थापना की और विश्व भर में हजारों बच्चों को अधिकार की रक्षा के लिए कार्य किया। इन्हें पाकिस्तान की मलाला यूसुफजई के साथ संयुक्त रूप से नोबेल शांति पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। तो इस स्लाइड से याद रखेंगे। सबसे पहले नाम कैलाश सत्यार्थी कब मिला? 2014 में। किस क्षेत्र में मिला? शांति यानी पीस। अब क्या इन्होंने काम किया था? तो बाल अधिकारों की रक्षा एवं बाल श्रम के विरुद्ध लड़ाई की इन्होंने और बचपन बचाओ आंदोलन चलाया। और इनको किन के साथ दिया गया? तो पाकिस्तान की मलाला यूसुफजई के साथ संयुक्त रूप से इनको नोबेल पुरस्कार मिला है। तो इतनी चीज हम याद रखेंगे कैलाश सत्यार्थी के बारे में। आगे बढ़ते हैं। अभिजीत बनर्जी, तो ये है अभिजीत बनर्जी जिनको हाल ही में 2019 में अर्थशास्त्र के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार मिला है। भारतीय मूल के प्रोफेसर अभिजीत बनर्जी, अस्तर डफलो और माइकल क्रेमर को स्वीडन में संयुक्त रूप से अर्थशास्त्र के नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। तीनों अर्थशास्त्रियों को दुनिया से गरीबी खत्म करने के उनके प्रयोगात्मक दृष्टिकोण के लिए नोबेल पुरस्कार के लिए चुना गया। अभिजीत बनर्जी का जन्म 1961 में मुंबई में हुआ था। उन्होंने हार्वर्ड यूनिवर्सिटी से पीएचडी की डिग्री ली है। तो आ, सबसे लास्ट में इन्हीं को मिला है, तो इनके बारे में खास करके पूछा जा सकता है क्या नाम है? अभिजीत बनर्जी। 2019 में इनको दिया गया अर्थशास्त्र में यानी इकोनॉमिक्स में दिया गया। ठीक है, तो किन किन तीन व्यक्तियों को दिया गया इनके साथ? तो अभिजीत बनर्जी, अस्तर डफलो और माइकल क्रेमर, ये तीनों को संयुक्त रूप से साथ में दिया गया। किस क्षेत्र में दिया गया? अर्थशास्त्र में।
तीनों अर्थशास्त्रियों ने क्या काम किया? तो दुनिया से गरीबी खत्म करने का उनके प्रयोगात्मक दृष्टिकोण के लिए इनको दिया गया है ये नोबेल प्राइज। तो अभिजीत बनर्जी का जन्म कहाँ पर हुआ था? मुंबई में 1961 में, यानी भारतीय मूल के है। उन्होंने हार्वर्ड यूनिवर्सिटी से पीएचडी की है। कहाँ से की है? हार्वर्ड यूनिवर्सिटी से। तो ये थे अभिजीत बनर्जी, खास याद रखिएगा। दोस्तों, हमने वीडियो देखा, अब आपकी टेस्ट। जो वीडियो देखा है उन्हीं में से आपको यहाँ पे चार क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जिनके आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देने हैं। इससे पहले अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, अपने सभी दोस्तों के साथ वीडियो शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बाकी हो और आगे भी ऐसे ही वीडियो देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बाजू में दिए हुए बेल को प्रेस कर दीजिए, ताकि जैसे ही मैं वीडियो अपलोड करूं आपको तुरंत ही नोटिफिकेशन आए और आप तुरंत ही वो वीडियो देख पाए। और अगर इस वीडियो की PDF पाना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में मेरे टेलीग्राम चैनल की लिंक दी हुई है, प्लस WhatsApp ग्रुप की लिंक भी दी हुई है, तो वहां से आप फ्री में इसकी PDF पा सकते हैं। अब टेस्ट में प्रथम क्वेश्चन है, नोबेल पुरस्कार किसकी याद में दिया जाता है? तो खास याद रखना है, नोबेल पुरस्कार किसकी याद में दिया जाता है, जो 1901 से इसकी शुरुआत की गई है। नोबेल पुरस्कार पाने वाले एशिया एवं भारत के पहले व्यक्ति कौन थे? इनका नाम बताना है। कैलाश सत्यार्थी को किस क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार मिला? सीवी रमन को किस साल और किस क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार मिला? तो ये चारों क्वेश्चन है, मोस्ट आईएमपी है, कई बार ये पूछे गए हैं, आने वाले एग्जामों में भी आपको ऐसे ही क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। तो इनका आंसर आपको क्रमशः कमेंट बॉक्स में लिख के देना है। आशा रखता हूं आपको वीडियो पसंद आया होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching my video.